हेलो दोश्तों यदि आप रवरता की स्पोकन इंगलिस का फुल कोर्स यूटीब चैनल पर देखना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे चैनल के नाम पर क्लिक करें जिससे आप चैनल पर पहुंच जाएंगे जहां प्लेलिस पर क्लिक करेंगे तो आपको कोर्स के सारे वीडिय जाएंगे इन्हें क्रम से देखें ताकि आपको हर्ची आसानी से समझ में आ जाए और आप नए हैं तो यहां क्लिक करके चैनल को जरूर सब्क्राइब कर ले बेल बटन को क्लिक कर ले ताकि आने वाले नए वीडियो नोटिफिक्स के साथ आपको मिलते रहें और आप इंग्लिस पढ़ने के नियम कि इस भाग तीन के वीडियो में हम दो अक्षरो वाले सब्दों को पढ़ना सीखेंगे इस वीडियो से बच्चे बड़े सभी इंग्लिस पढ़ना सीख सकते हैं शुरू करने से पहले एक चीज़ बात ध्यान में रखें इंग्लिस के सब्दों को हम इंग्लिस के बारा खड़ी के प्रयोग से जैसा हम हिंदी नामों को लिखने के लिए करते हैं वैसा हम इंग्लिस के सब्दों को नहीं पढ़ते हैं बलकि हम कुछ थोड़ा बहुत इंग्लिस के बारा खड़ी का प्रयोग करते हैं इंग्लिस के M A तो M का उचारन होता है म और A का उचारन होता है A जिसागर हमने पिछले वीडियो में देखा उसी हम उचारनों का प्रयोग करेंगे तो M A तो मिलके बनेंगे कुल उचारन में वैसे भी A A की मातरा के लिए यूज़ होता है तो म में A की मातरा लग जाएगी में तो इस प्रकार हम उचारन करेंगे तो पहले में बोलूँगा उसके बाद आप दोराएंगे M A में बुलिए P A P B A B S A से आईए मेरे साथ दोराएंगे एक ही करके में पे बे से C का उचार होता है क और A काचार A तो बन गया के तो बोलिए के डे वे फे एक बार रिपीट के डे वे फे अब टीक हो चांट तो यह हो गया टे टे रे हे ले एक बार रिपीट कीजी टी का उचारन ट और E का उचारन भी होगा आपका A तो ट A मिलके क्या बन जाएगा आपका टे क्लियर तो यह जो E है वो बार रखड़ी के हिसाब से भी हम A की मात्रा के लिए करता हैं तो T में की मात्रा तो T में A की मात्रा टे तो इस प्रकार यदि ए है तो इसे हम एकी मात्रा पढ़ेंगे तो आईए टे वे पे डे तो एक बार रिपीट करते हैं टे वे पे डे यदि आपको अक्षरों के उचार में दिक्कत आ रही है कि इसका वी का उचान क्या होगा पी का उचान क्या होगा डी का उचान क्या होगा तो पिछला वीडियो जरूल देखे और सभी अक्षरों के उचारों को याद करें प्रेक्टिस किजिए, प्रेक्टिस से हम सीख सकते हैं गे, से, रे, हे दोर आईए गे, से, रे, हे अब, अगला नियम, O वाले, हम सब दो को देखेंगे तो, C का उचान होता है, क, इंगलिस के उचान की नियमों की हिसाब से C का उचान क, O का उचान O, तो क, O, उचान बन गया, क, वैसे भी क में O की मात्रा, क, और इंगलिस बालखड़ी की हिसाब से भी हम, O का यूज, O की मात्रा के लिए करते हैं, तो, C का उचान का, O, मतलब, O की मात्रा तो बन गया, आपका, क, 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 बो, पो, लो, दो, रहाईए, को, बो, पो, लो, हो, यो, यो, सो, अब इसका उचान होगा, O, और, F का उचान होता है, F, तो इसका उचान मनेगा, OFF, OFF, CLEAR, बोलिए, OFF, GO, NO, PH का उचान होता है, आपका, F, और O, मतलब, O की मात्रा, या, F और O बन गया, F, बोलिए, F, तो, अब, P, I, आई वाले हम देखेंगे, कि I का उचान कैसे होता है, तो, P का उचान, P, I का उचान, E, तो, P, E, तो, E मतलब, छोड़ी E की मात्रा, तो, P में छोड़ी E की मात्रा बन गया, आपका, P, तो, I, मतलब, छोड़ी E की मात्रा आपको लगा देनी है, तो, बोलिए, P, C, He, D, एक बाद फिर से रिपीट कीजी, P, C, He, D, Fी, G, Ni, Mi, आईए एक बाद फिर रिपीट करते हैं फी गी नी मी री ली बी जी आईए एक बाद फिर से रिपीट करते हैं री ली बी जी अब नैनियम डबल ओ वाले हम सब्द देखेंगे तो डबल ओ का यूज हम इंदे बार खड़ी में उ की मातरा के लिए करते हैं बड़ा ओ की मातरा के लिए तो ज जेट का उचान ज और इसमें लग गए बड़ा ओ की मातरा तो बन गया जू तो डबल ओ मतलब बड़ा ओ की मातरा आपको लगा देना है तो आईए डबल ओ वाले सब्द देखें जू उ डबल का उचान होता है व डबल का उचान हम व करता है और डबल ओ का उ तो बन गया वू गू पू डिपीट केजिए जू वू गू पू बू लू कू फू आईए रिपीट कीजिए बू लू कू फू सू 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 डबल ओ तो बन गया सू सू रिपीट कीजिए सू रिपीट कीजिए फ छू अब डबल एवाले तो डबल ए मतलब बड़ीए की मात्रा तो प में बड़ीए की मात्रा लग गई पी या फिर प का उचार्म प डबल ए का ए तो इचार्म बन गया पी तो डबल एवाले सब دेखें पी वी B C एक बाइ फिर दो रहा है P V B C G F F M G दो रहा है G F M G याद रहा है CH का उचारण CH A अब यू का उचारण तो यू का उचारण हम इंगलिस की नियाम के ती साब से यू का उचारण का होता है AI तो ऐंचारण अ यू का उचारण अ तो M A M म히 रहेगा मतलब म के साथ AU उचारण होगा तो म का महीर हैगा तो देखी युवाले सब्द म ह ब क सी को चारण क और युवाले चारण अ क क्लियर क्या बनेगा क एक बार फिर से दो रहाईए म ह ब क स ड इक बार फिर दो रहाईए स ड ल न अब एक इंगलिस पढ़ने का नियम के साब से अचारण अब का ल और अचारण होगा मतलब बड़ी ए की मात्रा तो ल में बड़ी ए की मात्रा बन गया आपका ली क्लियर अचारण ल और ये का अचारण ए तो बन गया ली तो आईए पढ़ते हैं ये वाले सब ली, टी, नी, बी एक बार दो रहाईए ली, टी, नी, बी पी, सी, बी, ही एक बार दो रहाई पी, सी, बी, ही अब आई वाले सब देखेंगे हम यहाँ पर आई का उचान ई न होगा बलकि क्या होगा आई तो क में आई का उचान जुड़ेगा आई तो बन जाएगा काई पतले जो क है उसमें जो हमारा आ है वो आ की मतल लग जाएगा वेंजन जो क हम है मैं और ई रह जाएगा तो क, आई क, आई काई तो आईए आई वाले सब देखेंगे क काउचान क और आई काउचान आई तो बन गया काई बोलिए काई हाई टाई माई एक बार दो रहाई ये काई हाई टाई माई एन का उचारण न आई का उचारण आई बन गया नाई बोलिए नाई राई साई वाई रिपीट कीजिए नाई राई साई वाई पाई पाई बाई साई एक बाफिर से दो रहाई पाई पाई बाई बाई साई तो इस वीडियो को दुबारा देखिए प्रेक्टिस कीजिए क्योंकि प्रेक्टिस सही है आप इंगलिस पढ़ना सीख सकते हैं इस वीडियो में बस इतना ही अच्छा लगा हो तो लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल बटन को क्लिक कर ले ताकि आने वाले नए वीडियो नोटिफिकरिकर के साथ आपको मिलते रहें और आप इंगलिस सीखते रहें थैंक यू फो वाचिं इस वीडियो